हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज जो अभी हम जो है Pradhan Mantri Kisan SAMPADA Yojana, जिसको आ, हाल ही में जो है इसके बारे में जो है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के MoFPI ने जो है इसके बारे में जानकारी साझा की है कुछ इससे रिलेटेड। तो ये जो है आज का ये टॉपिक उसी के ऊपर है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। आज जो हम इस वीडियो में जो डिटेल में डिस्कस करेंगे इसके ऊपर, तो प्लीज़ इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और लाइक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और साथ ही जो है अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है जो कि Ministry of Food Processing Industries MoFPI यानी कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय ने जो है Pradhan Mantri Kisan SAMPADA Yojana PMKSY के संबंध में उससे रिलेटेड कुछ जो जानकारी है वो साझा किया है। और इससे जो है पहले MoFPI ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises यानी कि PMFME की शुरुआत की थी। भारत में जो है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के प्रमुख उपखंड है डेयरी, फल और सब्जियां, पोल्ट्री एवं मांस प्रसंस्करण, मत्स्य पालन, खाद्य खुदरा आदि। तो अभी इसके संदर्भ में जो है थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं अभी। तो अभी देखिए कि साल 2016 में जो है MoFPI ने जो है कृषि समुद्री प्रसंस्करण और कृषि प्रसंस्करण समूहों का विकास या संपदा नाम का एक जो अम्ब्रेला जो स्कीम जो है उसको शुरू की थी, जिसे कि साल 2016 से 20 की ड्यूरेशन के लिए जो है 6000 करोड़ रुपए के आवंटन के साथ लागू करने का प्रस्ताव था। तो साल 2017 में जो है गवर्नमेंट ने जो है संपदा योजना का नाम बदलकर Pradhan Mantri Kisan SAMPADA Yojana यानी कि PMKSY कर दिया और ये एक केंद्रीय क्षेत्र अम्ब्रेला स्कीम है। तो अब ये जो स्कीम जो है इसके बारे में थोड़ा सा हमने अभी जाना है, लेकिन इसका जो है इसका उद्देश्य क्या है थोड़ा सा उसके बारे में हम अभी जानते हैं। तो अभी इसका जो उद्देश्य जो ऑब्जेक्टिव जो है वो कृषि के पूरक हेतु प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमता निर्माण के लिए प्रसंस्करण के स्तर को बढ़ाने की दृष्टि से जो मौजूदा खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों का जो है आधुनिकीकरण और विस्तार करना, अपव्यय में कमी हेतु अग्रणी मूल्य जोड़ने के लिए। तो ये जो सभी जो है इसका उद्देश्य है और इसी उद्देश्य से जो है इसको मतलब लॉन्च किया गया था।
तो अभी इसका घटक क्या है? तो मेगा फ़ूड पार्क, एकीकृत कोल्ड चेन और मूल्य संवर्धन अवसंरचना, कृषि प्रसंस्करण समूहों के लिए अवसंरचना, बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज का निर्माण, खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमताओं का जो है निर्माण और विस्तार, खाद्य सुरक्षा और गुणवत्ता आश्वासन अवसंरचना, मानव संसाधन संस्थान, ऑपरेशन ग्रीन्स। तो ये जो है इसके घटक थे। तो अभी इसकी जो है सहायता अनुदान कैसी है? तो MoFPI खाद्य प्रसंस्करण संरक्षण उद्योगों की जो स्थापना है उसके लिए उद्यमियों को सहायता अनुदान के रूप में अधिकतर क्रेडिट लिंक्ड वित्तीय सहायता यानी कि पूंजीगत सब्सिडी प्रदान करता है। देश में जो है आधा जो कि आधारिक संरचना जो है रसद परियोजना और खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना के लिए जो है विभिन्न योजनाओं के तहत जो कि इन्वेस्टर्स जो है यानी कि निवेशकों को जो है पात्र परियोजना लागत के 35 परसेंट से 75 परसेंट तक के अधिकतम जो कि ज़्यादा से ज़्यादातर जो निर्दिष्ट जो सीमा जो है उसी के अधीन सहायता अनुदान प्रदान किया जाता है। तो इसका लाभ क्या होता है? तो PMKSY की घटक योजनाओं के तहत जो है देश भर में स्वीकृत परियोजना यानी कि प्रोजेक्ट्स के जो पूरा होने पर जो है लगभग 34 लाख किसानों को जो है, फार्मर्स को जो है लाभ प्राप्त होने का अनुमान है। एक मूल्यांकन अध्ययन में जो है नाबार्ड यानी कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, उन्होंने नाबार्ड ने जो है साल 2020 में जो है अनुमान लगाया कि इस योजना के तहत जो है कैप्टिव प्रोजेक्ट्स के जो परिणाम स्वरूप जो है फार्म गेट की कीमतों में 12.38 परसेंट की वृद्धि हुई है और प्रत्येक जो परियोजना जो है प्रोजेक्ट्स जो है उस उससे जो है 95,000 सॉरी 9500 से ज़्यादा किसानों को लाभ होने का अनुमान है, यानी कि 9500 से ज़्यादा जो किसान है जो है उनको लाभ होने का इसमें अनुमान है। तो अभी इससे रिलेटेड कुछ जो कि बाकी जो योजनाएँ हो जो है वो ऐसे है कि जैसे कि 100 परसेंट एफ तो खाद्य उत्पादों के विनिर्माण में जो है स्वचालित मार्ग यानी कि ऑटोमेटिक रोड के माध्यम से जो है 100 परसेंट प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई तथा भारत में जो है उत्पादित और या निर्मित खाद्य उत्पादों के संबंध में जो है ई कॉमर्स के माध्यम से खुदरा व्यापार करने के लिए सरकार ने जो है अनुमोदन के तहत 100 परसेंट एफ की अनुमति दी गई है। देन उसके बाद आता है खाद्य प्रसंस्करण कोष। तो ये जो है खाद्य प्रसंस्करण परियोजनाओं को सस्ते ऋण प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के साथ जो है मिलकर 2000 करोड़ रुपए का एक विशेष कोष बनाया गया है इसमें। देन उसके बाद आता है पीएसएल के तहत वर्गीकरण। तो खाद्य एवं कृषि आधारित प्रसंस्करण इकाइयों और कोल्ड चेन अवसंरचना को जो है प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र ऋण यानी कि प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग पीएसएल के लिए जो है कृषि गतिविधि के रूप में वर्गीकृत किया गया है।
देन उसके बाद आता है राजकोषीय उपाय। तो नई खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों के लिए जो है लाभ पर आयकर में हंड्रेड परसेंट जो छूट जो है, सौ परसेंट की छूट से जैसे राजकोषीय उपायों एफपीओ द्वारा हंड्रेड करोड़ रुपए के जो वार्षिक जो टर्नओवर से प्राप्त लाभ से जो है सौ प्रतिशत आयकर छूट को कृषि के बाद फ़सल मूल्य संवर्धन जैसी गतिविधियों के लिए जो है अनुमति दी गई है। देन उसके बाद आता है कम जीएसटी। तो अधिकांश जो खाद्य जो है, ज़्यादातर जो खाद्य उत्पादों के लिए जो है कम वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी दरें तय की गई है। देन उसके बाद आता है ऑपरेशन ग्रीन्स। तो कृषक उत्पादक संगठनों एफपीओ कृषि लॉजिस्टिक्स प्रसंस्करण सुविधाओं को बढ़ावा देने के लिए जो है 500 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ जो है अभी जो कि मतलब टमाटर, प्याज और आलू फ़सल मूल्य श्रृंखला के जो एकीकृत विकास हेतु जो है एक नई केंद्रीय क्षेत्र योजना ऑपरेशन ग्रीन्स शुरू की गई है। देन उसके बाद आता है पीएमएफएमई, जो कि जिसके बारे में थोड़ी कुछ दिनों पहले ही हमारे चैनल पे एक वीडियो हमने अपलोड किया था मैंने, तो आप लोग चाहे तो वो देख सकते हैं पीएमएफएमई के ऊपर। तो मौजूदा सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों के उन्नयन के लिए जो है वित्तीय, तकनीकी और व्यावसायिक सहायता प्रदान करने हेतु जो है अखिल भारतीय केंद्र प्रायोजित प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यम योजना इनकी पीएमएफएमई योजना का जो है औपचारिकीकरण है। देन उसके बाद लास्ट में आता है पीएलआई योजना। तो केंद्रीय क्षेत्र की ये जो योजना जो है वो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना इनके पीएलआई एसएफपीआई भारत के प्राकृतिक संसाधन बंदोबस्ती उसके अनुरूप वैश्विक खाद्य निर्माण का जो है समर्थन करने और 10,900 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में खाद्य उत्पादों के भारतीय ब्रांडों का समर्थन करने हेतु ये योजना है। तो ये तो थे इससे रिलेटेड कुछ योजनाएँ। तो अभी जो है आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नया टॉपिक के पूरे जो एनालिसिस जो है वीडियो का उसी के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए और ऐसे वीडियोस को आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस को बनाने के लिए जो है हमें बहुत ही रिसर्च और परिश्रम की ज़रूरत होती है। तो आशा करती हूँ हमारे परिश्रम को आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे और ऐसे ही जो हमारे जो वीडियोस जो है इसको देखते रहेंगे और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहेंगे। और जैसे कि मतलब ये जो वीडियो जो है इस वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ प्लीज़ आप लोग लाइक करना मत भूलिएगा। तो please keep supporting us and keep watching our videos, like share and subscribe. Take care. जय हिंद।